नमस्कार, कशिश न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। katihar चलते हैं और आपको एक खबर दिखाते हैं। बिल्कुल ही अजूबी खबर है। दरअसल यहां पर युवकों की शादी नहीं हो रही है। क्या वजह है ये बताएंगे, पूरी खबर आपको दिखाएंगे। दरअसल katihar की ये खबर है। katihar के, के एक दर्जन गांव में युवाओं की शादी नहीं हो रही है क्योंकि उनके पास नाव नहीं है। तो ये खबर है katihar के अमदाबाद प्रखंड का, जहां पर एक दर्जन गांव में लड़के लड़कियां कुंवारे बैठे हैं। दरअसल जब यहां कोई शादी का रिश्ता लेकर आता है तो घर के बाहर अगर नाव नहीं दिखी तो शादी तय नहीं हो पाएगी, शादी करना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसे में बड़ी ही टेढ़ी खीर हो गई है ये अमदाबाद प्रखंड के लगभग एक दर्जन गांवों में शादी ब्याह। जी हाँ, गार्जियंस के लिए बड़ी समस्या हो गई है। जिस घर के घर बाहर अगर नाव नहीं है तो ऐसे में जो रिश्ता करने लोग आते हैं वो वापस चले जाते हैं, उल्टे पांव लौट जाते हैं कि आपके घर नाव नहीं है। तो आप सोच रहे होंगे कि आखिर नाव नहीं होने की वजह क्या है, आखिर नाव की खोज क्यों कर रहे हैं जो गार्जियन आ रहे हैं। वो तो घर में गाड़ी घोड़ा और तमाम चीज़ें देखना चाहते हैं, संपन्नता देखना चाहते हैं, आखिर नाव की दरकार क्या है। तो आपको बताएं कि अमदाबाद प्रखंड जो है katihar का, वो बाढ़ प्रभावित इलाका है। ये जो इलाका है जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो गांव है, जो इस प्रखंड के एक दर्जन जो गांव है, लगभग साल के चार महीने से ज़्यादा पानी में डूबे होते हैं। ऐसे में गांव वालों के लिए केवल एकमात्र सहारा जो होता है वो नाव होता है। घर में लोग जो कैद हो जाते हैं, जिस तरह से पानी चारों तरफ घिर जाता है, दियारा का इलाका है ऐसे में, और इस स्थिति में नाव ही सहारा होता है। तो जो लोग रिलेशन रिश्ता बनाने के लिए आते हैं, अपनी बेटी की का साथ की शादी के लिए आते हैं या फिर बेटी की शादी के लिए दूसरे गांव में जाते हैं, तो ऐसे में उस घर में नाव है या नहीं ये बड़ा ज़रूरी हो जाता है। क्योंकि अगर जब मुश्किल वक्त आएगा, जब बरसात की का वक्त होगा और चार महीने से जो ज़्यादा का वो वक्त है, जो कष्टकारी वक्त होता है इस इलाके के लिए, जहाँ पर आना जाना भी मुश्किल होता है, शहर से संपर्क कट जाता है, और ऐसे में नाव के सहारे ही लोग आते हैं शहर में, अपनी खरीदारी करते हैं, या फिर जो लोग जो व्यापार करते हैं तो वो भी शहर में आते हैं, तो नाव ही एक बड़ा सहारा होता है। ये अमूमन कई गांवों के ये हालात हैं, bihar के katihar की ही बात नहीं है, और भी दूसरे अगर गांवों की भी बात करें, दूसरे इलाकों की, खास करके दियारा इलाकों की, तो दियारा इलाकों में अमूमन ऐसी तस्वीर देखने को मिलती है। तो katihar के अमदाबाद से ये तस्वीर आई है और ये एक तरह से उस गांव में अगर किसी को शादी करनी है तो ये अनिवार्य शर्त है कि उसके घर पर नाव होनी ज़रूरी है। या अगर कोई लड़की के लिए अपना रिश्ता करने भी जाता है कोई अगर दूसरे गांव में, एक गांव से, तो वो भी ये ज़रूर देखता है कि उस लड़के के घर नाव है या नहीं। तो बड़ी समस्या बन गई है भाई, नाव और नाव भी कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, महंगी पड़ती है। वैसे में हर किसी के लिए रखना शायद नाव भी संभव नहीं होता है। और इस मसले पर जो है दुर्गापुर पंचायत के मुखिया हैं गोपाल प्रसाद, क्या कुछ कह रहे हैं पूरी बात उन्हीं से सुन लेते हैं। आप देख लीजिए, सुन लीजिए।
प्रत्येक वर्ष बाढ़ आती है और बाढ़ ऐसा आती है कि लगभग चार महीना यहाँ का लोगों को आवागमन ठप हो जाती है, जिससे हम लोग का नाव के सहारा यहाँ प्रत्येक ग्रामीण लेता है। और ऐसे ऐसे जगह है अहमदाबाद प्रखंड में जहाँ पे लोग शादी संबंध भी अगर वहाँ जोड़ते हैं तो नाव के सहारा देखते हैं कि इसके यहाँ नाव है या नहीं है, इस समाज से नाव का संख्या क्या है, तब जाकर वहाँ पर लोग शादी संबंध जोड़ते हैं।
तो सुन लिया आपने कि मुखिया जो हैं इस इलाके के गांव के दुर्गापुर पंचायत के मुखिया हैं, उनका ये कहना है कि नाव होना किसी भी घर में ये शर्त है, यहाँ के इस इलाके की अनिवार्य शर्त है, क्योंकि अगर वर पक्ष को अगर इस गांव में वधू को लाना है तो ये पैमाना एक तरह से बन चुका है गांव के लोगों के लिए कि वो नाव लेकर ही आएगा, या अगर लड़की वाले संपन्न है तो वो अपनी बेटी को नाव गिफ्ट में देंगे। तो ये जो इलाके की समस्या है, कहीं ना कहीं जिस तरह से ये नाव एक पैमाना बन चुका है और इस इलाके के लोगों की समस्या है, तो इस समस्या को दूर करने के लिए शायद अभी तक कोई ऐसा प्रयास नहीं किया गया। यहाँ पर पुल पुलिया या उस तरह के कुछ चीज़ें नहीं बनाई गई जिससे लोगों का आवागमन सालों भर आसानी से हो सके। हालांकि इन इलाकों में दुर्गमता जिस तरह से होती है, वैसे में सरकार के लिए भी मुश्किलें बड़ी होती हैं और जब पानी, जब बरसात होती है, जब बारिश का वक्त होता है, तो ऐसे में ये इलाका स्वतः ही डूब जाता है और लोग जो है ज़्यादातर लोग तो पलायन कर जाते हैं कुछ वक्त के लिए, और जो लोग गांव में होते हैं उनके लिए मुश्किलें बड़ी होती हैं और नाव ही बड़ा सहारा होता है। तो खैर, katihar से ये जो खबर थी हम आपको दिखा रहे थे। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए कशिश न्यूज़ के साथ। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।